Welcome to Bolti Books with Anjali. घर में हमें पलंग, गद्दा, तकिया, चादरें, कंबल आदि कहाँ मिलते हैं? घर में ये चीजें सोने के कमरे में मिलती हैं। सोने के कमरे के बारे में कुछ वाक्य लिखें। घर में सोने के कमरे का उपयोग हम दिन या रात में सोने और आराम करने के लिए करते हैं। इसे शयन कक्ष भी कहते हैं। सोने के कमरे में मुख्य रूप से सोने के लिए एक बिस्तर होता है। बिस्तर के लिए ज्यादातर लकड़ी का एक पलंग होता है, जिस पर पतला या मोटा गद्दा बिछा होता है। आरामदायक नींद के लिए तकियों और चादरों की जरूरत होती है। लोग सर्दियों में सोते समय खुद को गर्म रखने के लिए शरीर को कंबल या रजाई से ढकते हैं। शयन कक्ष में टेलीविजन या किताबों की अलमारी हो सकती है। सोने के कमरे में एक बड़ा शीशा और कपड़ों की अलमारी भी हो सकती है। कई घरों में सोने के कमरे से जुड़ा हुआ शौचालय यानी टॉयलेट भी होता है। एक घर में एक या एक से ज्यादा शयन कक्ष हो सकते हैं। किसी घर में सोने का कमरा परिवार के लोगों के लिए एक निजी जगह होती है। धन्यवाद। Bye bye.